Hi everyone, welcome back to my channel तो कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे ही होंगे तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे Honda Upcoming Adventure Tourer Bike Honda CB500X के बारे में इस बारे में इस बारे में इस बारे में इस बारे में बात करेंगे तो अगर आपको Honda CB500X के बारे में सब कुछ जानना है तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लो ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्डन अपडेट मिस नहीं हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को ये बाइक एक टिपिकल एडवेंचरल टूर टाइप की मशीन है ये बाइक CBR500R और CB500F के साथ काफी सारे कॉंपोनेंट को शेयर करती है बिकज होंडा ने इन तीनों बाइक के अंदर ही सेम इंजन दिया है अगर बात करें इस बाइक की लाँच के बारे में तो इस बाइक की जो एक्सपेक्टेड लाँच है वो है एप्रिल 2021 और इस बाइक को भी आप हॉंडा की बिग विंग डिलर्शिप के थ्रू ही परचेज कर सकते हो बेकज ये एक प्रिमियम सेग्मेंट की मशीन है जो हॉंडा की बिग विंग डिलर्शिप में ही आपको देखने को मिलेगी सो गाइस 300cc सेग्मेंट में हॉंडा हाइनस CB350 और CB350RS को लांच करने के बाद अब 500cc सेग्मेंट की बाइक को इंडियन 2W मार्केट में लांच करेगी Most probably हॉंडा CB500X 500cc सेग्मेंट में हॉंडा की तरफ से फर्स्ट बाइक होगी जो इंडियन 2W मार्केट में जल्दी ही देखने को मिलेगी और उसके बाद CBR500R और CB500F को भी जल्दी ही इंडियन 2W मारकेट में देखने को मिलेगी सो हॉंडा CB500X एप्रिल के आसपास इंडियन 2W मारकेट में अफिशली लांच होने वाली है सो अगर बात करें इस बाइक की इंजन के बारे में तो इसमें 471CC का पैलल तुइन सिलिंडर लिक्विट कूल्ड फ्यूल इंजक्टर DOHC BA6 कंप्राइंड इंजन देखने को मिलेगा जिसकी मैक्सिमम पाउर होगी 47.5 PS के आसपास और मैक्सिमम टॉक होगा 43 Nm के आसपास with 6-speed transmission तो अब बात करते हैं इस बाइक की एक्सपेक्टेड एक्षोर्म प्राइस के बारे में तो इसकी एक्सपेक्टेड एक्षोर्म प्राइस होने वाली है 5,50,000 और ये बाइक इंडियन टुविलर मारकेट में बैनिली TRK 502, KTM Adventure 390 और Royal Enfield Himalayan के साथ कंपीट करेगी बागी features के बारे में बात करें तो इस बाइक में dual exhaust system होगा और guys Honda क्लेम करती है कि इस बाइक में आपको 27 की MPL की मालेज मिल जाएगी अब ये तो exactly इस बाइक की launch होने के बाद ही पता चलेगा किसकी actual जो मालेज है वो कितनी है और इसमें आपको fuel capacity मिलेगी 17.5 liters की तो अगर हम Honda की claim के according calculate करें तो अगर आप इस बाइक के tank को full करा लेते होते होते है अब बात करते हैं इस बाइक की frame के बारे में तो ये bike diamond shaped steel frame पे based है जिसके अंदर आपको 41 mm की conventional telescopic front fox है और rear में 5 step adjustable monoshock suspension है और इसमें आपको 19 inch का front wheel मिलेगा और 17 inch का rear wheel होगा अब बात करते हैं इस बाइक की braking system के बारे में तो इसमें 310 mm की front disc है with two piston calipers 240 mm की rear disc है with single calipers with standard dual channel ABS अब बात करते हैं इस bike की dimension के बारे में तो इसका weight है वो है 197 kg और इस bike की seat height है 830 mm की आपने mostly adventure bikes की seat height है वो जादे ही देखी है तो इस bike की seat height है वो भी जादे ही है और इसमें आपको fuel capacity मिलेगी 17.5 liters की और इसकी ground clearance होगी 180 mm की तो अब बात करते हैं tire size के बारे में तो इसमें front में आपको 110 upon 80 section का front tire है 160 upon 60 section का rear tire है जो की super wide tubeless tires हैं अब बात करते हैं इस bike की electrical features के बारे में तो Honda ने इस bike में all LED headlights का use किया है front में LED headlights है with LED DRL rear में small LED tail lights है LED indicators भी है और इस bike का digital instrument console है वो fully digital है जिसमें सारे features fully digital होंगे और इस bike में आपको front में large wind screen होगी जो कि आपको wind blast से भी काफी जादा अच्छी protection प्रोवाइड करेगी तो ये थी सारे details Honda की upcoming bike Honda CB500X के बारे में और ये bike April 2021 के आसपास launch होने वाली है और इस bike का जो expected action price है वो है 5,50,000 I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर दिजेगा और चैनल को subscribe कर लिजेगा तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में till then bye bye take care